सो, के बड़ी आज हम देखने वाले हैं Classroom of the Elite के एपिसोड फोर को। लास्ट एपिसोड में हमने जैसा कि देखा कि इचिनोसे के अराउंड बहुत सारे र्यूमर्स फैल रहे थे और होरिकिता ने आयानोकोजी को मदद करने के लिए कहा था। इसी के साथ आयानोकोजी ने पूरे एपिसोड में रिस्क फैला के रखी थी। अब ये वाला एपिसोड पिछले वाले एपिसोड से बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग है, तो इसको आराम से देखना। इस एपिसोड का नाम है believe in yourself and do your karma and success will follow you. Episode की शुरुआत होती है आयानोकोजी से, जहां पर वो कारुइजावा को कुछ मैसेज कर रहा है। मैसेज में आयानोकोजी लिखता है कि उसको कारुइजावा से मिलना है स्कूल के बाद। कारुइजावा ने बेमतलब में बहुत सारे कॉल किए थे आयानोकोजी को, जिसके रिगार्डिंग वो कारुइजावा से कहता है कि तुमने मुझे इतने कॉल क्यों किए थे। मैसेज पढ़ने के बाद कारुइजावा सोचती है क्या इसको पता नहीं कि आज कौन सा दिन है। आयानोकोजी को रिप्लाई देते हुए वो कहती है कि वो आयानोकोजी को ऐसी फालतू में कॉल कर रही थी और वो आयानोकोजी से मिलने के लिए भी तैयार हो जाती है। अगला सीन होता है क्लास सी का। आयानोकोजी को क्लास में घुसता देख सूडो उससे कहता है, ओए आयानोकोजी तुझे कोई चॉकलेट मिली क्या? पीछे खड़ा हुआ ईके ये बोलता है, एक्चुअली मैं सूडो आयानोकोजी से पूछना चाह रहा है कि होरिकिता ने उसको कोई चॉकलेट दी या नहीं। ये सुनने के बाद सूडो कहता है कि ऐसी कोई बात नहीं है एंड फिर वो आयानोकोजी से वही सेम क्वेश्चन पूछता है। आयानोकोजी कहता है उसे कोई भी चॉकलेट नहीं मिली किसी से और उसे लगता है कि उसे चॉकलेट मिलेगी भी नहीं। आयानोकोजी की ये बात सुनने के बाद सूडो बहुत ज्यादा खुश हो जाता है। सोटोमुरा कहता है इन सब फालतू के झमेलों में मुझे नहीं पड़ना। इस पर ये कहता है तुम्हें क्या हो गया, बूढ़ा जैसी बातें क्यों कर रहे हो। सोटोमुरा उसे एक्सप्लेन करने लगता है कि मेडिटेशन करने से भाई मेरी आंखें खुल गई, ये हो गया वो हो गया। लेकिन ईके सोटोमुरा की बकवास ना सुन के किसी और से बात करने लगता है, जहाँ पर ईके के बगल में जो लड़का खड़ा है उसे कोई चॉकलेट नहीं मिली और ना ही ईके को मिली है। सूडो ईके को कहता है अरे तुम्हें शिनोहारा से चॉकलेट चाहिए ना। अब यहाँ पर ये तीनों मिलकर अपनी फालतू की बकवास करने लगते हैं, जिसे देखकर आयानोकोजी वहां से चले जाता है। बाय the way यहाँ पर इन लड़कों को लग रहा है कि लड़कियों को चॉकलेट देने में शर्म आती है, इसलिए उन्हें अभी तक कोई भी चॉकलेट नहीं मिली। अगले सीन में दिखाया जाता है कि योसुके के पास दो चॉकलेट बैग्स हैं और उसके पास इतने सारे चॉकलेट्स देखकर पूरी क्लास चौंक जाती है। यहाँ पर सूडो और उसके पंटर लोग ये समझ रहे हैं कि योसुके को बहुत सारी चॉकलेट मिली है लड़कियों से और जो लड़कियां हैं वो शर्म नहीं कर रही चॉकलेट देने से। अगला सीन होता है होरिकिता और आयानोकोजी का। यहाँ पर आयानोकोजी होरिकिता से कुशिदा के बारे में पूछता है। होरिकिता कहती है मैं उसके साथ अपने रिलेशन को सही करने में बेस्ट कर रही हूँ और क्या तुम इसमें मेरी मदद करोगे। आयानोकोजी कहता है अरे मैं तो बस पूछ रहा हूँ। होरिकिता आयानोकोजी को बताती है कि कुशिदा थोड़ी थोड़ी चेंज हो रही है और आज होरिकिता और कुशिदा का चाय पीने का प्लान है स्कूल के बाद। होरिकिता आयानोकोजी से बात कर ही रही होती है कि तभी वहां पर सूडो आ जाता है। सूडो होरिकिता से कहता है कि तुम मेरी स्टडीज में मदद दोबारा कब करोगी। होरिकिता बोलती है कि तुम आजकल पढ़ाई में कुछ ज्यादा एक्टिव हो रहे हो, क्या बात है। इस पर सूडो कहता है ऑब्वियस सी बात है मुझे स्कूल से नहीं निकलना, इसीलिए क्या तुम। और सूडो की बात यहाँ पर पूरी हो उससे पहले ही होरिकिता उसे मना कर देती है। होरिकिता कहती है जब तुम्हारे क्लब ब्रेक होंगे तब देखेंगे। अब यहाँ पर सूडो कहता है चलो ठीक है कोई बात नहीं। अगला सीन होता है शाम का। यहाँ आयानोकोजी अपने रूम में जाते हुए सोच रहा है कारुइजावा ने कहा था कि आज इचिनोसे फिर से एब्सेंट होगी। यहाँ पर हमें दिखाया जाता है कि क्लास ए का हाशिमोटो आयानोकोजी के ऊपर नजर रखे हुए है। अगला सीन होता है मिक्स ट्रेनिंग कैंप के फ्लैशबैक का, जहाँ पर मानाबू, नागुमो, रुएन और हाशिमोटो मीटिंग कर रहे थे, लेकिन नागुमो को देखकर रुएन वहां से चले जाता है। जिसके बाद नागुमो हाशिमोटो के सामने ही मानाबू से कहता है कि कल होने वाले एग्जाम में एब्सेंट होना, और मानाबू इस पे मना कर देता है। नागुमो कहता है इस पूरे स्कूल में कोई भी मेरे थॉट प्रोसेस को समझ नहीं सकता, चाहे वो तुम्हारा फेवरेट स्टूडेंट आयानोकोजी क्यों ना हो। अब यहाँ पर सीन प्रेजेंट में आता है। हाशिमोटो यहाँ पर ये सोच रहा है कि आयानोकोजी वो लड़का है जिसको सबसे ज्यादा वैल्यू वो खुद देता है। हाशिमोटो यहाँ पर ये समझ चुका है कि रुइन के साथ जो हुआ है उसके पीछे आयानोकोजी का ही हाथ है। वैसे आयानोकोजी को देखकर ये नहीं लगता कि उसकी डार्क साइड होगी। अगला सीन होता है कारुइजावा और आयानोकोजी का। कारुइजावा कहती है यहाँ पे बहुत ठंड है, हम कहीं और नहीं मिल सकते क्या? आयानोकोजी कहता है कि हम लॉबी में नहीं मिल सकते क्योंकि अगर हम ऐसा करेंगे तो हमारे बारे में भी अफवाहें उड़ने लगेंगी और ये चीज तुम्हारे लिए बुरा होगा। यहाँ पर अभी भी हाशिमोटो आयानोकोजी और कारुइजावा के ऊपर नजर रखे हुए है। हाशिमोटो को यहाँ पर कुछ भी समझ नहीं आ रहा कि आयानोकोजी कारुइजावा से क्या बात कर रहा है। अब यहाँ पर कारुइजावा आयानोकोजी से पूछती है कि तुमने मुझे यहाँ पर क्यों बुलाया? आयानोकोजी बोलता है तुम ज्यादा खुश मत हो, मैं तुम्हें वैलेंटाइन के लिए नहीं बुलाया है। कारुइजावा बताती है कि उसको ऐसा लग रहा था कि आयानोकोजी उसका चेहरा देखना चाहता है। आयानोकोजी कहता है ऐसी कोई बात नहीं है, इस नंबर को देखो और बताओ कि ये किसका नंबर है। कारुइजावा कहती है कि उसको समझ नहीं आ रहा कि ये नंबर किसका है, इसीलिए वो आयानोकोजी को कॉल बैक करने के लिए सजेशन देती है। आयानोकोजी बोलता है मैंने कॉल किया था लेकिन किसी ने रिसीव नहीं करा। कारुइजावा बोलती है चलो चिंता मत करो, मैं पता लगाती हूँ कि ये कौन है। सो बडीज अगर तुम भी कभी ऐसी सिचुएशन में फंसो तो कारुइजावा को याद कर लेना। एनीवेज अब यहाँ पर आयानोकोजी कारुइजावा की बात सुनकर कहता है कि इसीलिए मैंने तुम्हें यहाँ पर बुलाया था। इसके बाद आयानोकोजी कारुइजावा से ये पूछता है कि क्या तुम्हारी तैयारी पूरी हो चुकी है फाइनल एग्जाम के लिए, क्योंकि आने वाले एग्जाम बहुत ज्यादा डिफिकल्ट होने वाले हैं। ये सुनकर कारुइजावा कहती है कि अगर ऐसी बात है तो तुम मेरी पढ़ाई में मदद कर देना। आयानोकोजी कहता है मैं तुम्हें अपना ग्रुप ज्वाइन नहीं करवा सकता क्योंकि ये लोग आधी रात तक पढ़ाई करते हैं। कारुइजावा कहती है कि स्कूल से निकलने से बढ़िया तो ये चीज है। आयानोकोजी यहाँ पर फाइनली तैयार हो जाता है और कहता है कि मैं तुम्हारे लिए एक स्केड्यूल बनाता हूँ। ये कहकर आयानोकोजी वहां से जाने लगता है, लेकिन कारुइजावा उसे रोक लेती है। कारुइजावा उससे कहती है कि आज कौन सा दिन है। ये सुनकर आयानोकोजी कहता है अरे इसका आंसर तो सिंपल है। कारुइजावा कहती है ज्यादा सोचो मत और बताओ कि कौन सा दिन है। आयानोकोजी कहता है वैलन, और तभी कारुइजावा उसे चॉकलेट पकड़ा देती है। आयानोकोजी कहता है ये किस लिए? कारुइजावा बोलती है ये हिराता के लिए थी लेकिन अब जरूरत नहीं है। और इसके बाद आयानोकोजी चॉकलेट ले लेता है। कारुइजावा ये भी पूछती है कि क्या किसी और लड़की ने उसे चॉकलेट दी है, जिस पर आयानोकोजी मना कर देता है। ये सुनने के बाद कारुइजावा खुश हो जाती है। लेकिन बड़ी तुम बोले तो नहीं ना कि अभी भी यहाँ पर हाशिमोटो है। हाशिमोटो ये सब पीछे खड़ा देख रहा है। हाशिमोटो सोचता है कि अगर इनका कोई लफड़ा चल रहा है तो ये दोनों इंटरेस्टिंग नहीं है। इसके बाद आयानोकोजी और कारुइजावा अपने रूम में जाने लगते हैं, लेकिन कारुइजावा को पता चल जाता है कि उनका कोई पीछा कर रहा है। तभी वहां पर हाशिमोटो कहता है ओए तुम दोनों जरा सुनो। कारुइजावा उसे देखने के बाद आयानोकोजी से पूछती है ये कौन है। आयानोकोजी बताता है कि ये क्लास ए का हाशिमोटो है और इसी के साथ ही मैं मिक्स ट्रेनिंग कैंप पे था। हाशिमोटो कहता है तुम ऐसी जगह पे सीक्रेट मीटिंग कर रहे हो। कारुइजावा कहती है कि हम कोई सीक्रेट मीटिंग नहीं कर रहे थे, समझे। जिस बात पर हाशिमोटो कहता है कि इस बात को छुपाने की जरूरत नहीं है और वैसे भी आज वैलेंटाइन डे है। आयानोकोजी कहता है कि वो लोग वैलेंटाइन की वजह से नहीं मिले। हाशिमोटो कहता है कि अच्छा जो उसने अभी तुम्हें चॉकलेट दी उसका क्या। आयानोकोजी बताता है कि वो लाइब्रेरी में जा रहा था लेकिन कारुइजावा ने उसे बुला लिया, जिसके बाद वो हाशिमोटो से कहता है कि तुम्हें क्या दिक्कत हो रही है। कारुइजावा यहाँ पर एक्सप्लेन करते हुए कहती है कि वो चॉकलेट हिराता के लिए थी लेकिन हिराता के साथ उसका ब्रेकअप हो चुका है, इसलिए वो चॉकलेट उसने आयानोकोजी को दे दी। हाशिमोटो कहता है कि उसे लगा था कि ये दोनों एक्चुअली में रिलेशनशिप के अंदर है। कारुइजावा कहती है कि तुम्हें इन सब बातों से क्या मतलब है। इसके बाद हाशिमोटो कारुइजावा के साथ थोड़ी क्रीपी सी हरकत करता है और वो कारुइजावा से कहता है कि योसुके नहीं तो क्या हुआ, तुम मेरे साथ डेट पे चलो। ये चीज देखकर आयानोकोजी कहता है अच्छा तुम दोनों करो जो करना है, मैं चलता हूँ। कारुइजावा हाशिमोटो को धक्का देती है और वहां से अपने घर चली जाती है। कारुइजावा के जाने के बाद हाशिमोटो आयानोकोजी से कहता है ये सब मैंने ऐसी फालतू में किया था, एक्चुअली मुझे तुम्हारा कॉन्टैक्ट नंबर चाहिए। जिसके बाद यहाँ पर ये दोनों कॉन्टैक्ट एक्सचेंज कर लेते हैं। अगला सीन होता है रात का। आयानोकोजी यहाँ पे सोच रहा है कि उसको पांच चॉकलेट मिल गई जो कि उसने बिल्कुल भी एक्सपेक्ट नहीं किया था। इसके बाद अगले सीन में आयानोकोजी इचिनोसे के घर के बाहर होता है और वो इचिनोसे को गेट खोलने के लिए कहता है। इचिनोसे बताती है कि वो आज बीमार थी इसलिए वो स्कूल नहीं जा पाई। आयानोकोजी उसे बताता है कि वो उसके लिए दलिया लेके आया है। आयानोकोजी के इतना सब कुछ कहने के बाद इचिनोसे गेट खोल देती है। आयानोकोजी इचिनोसे की कंडीशन पूछता है और उसको खाना पकड़ा देता है। इसके बाद इचिनोसे आयानोकोजी को थोड़ा देखती है और उसको कमरे के अंदर इनवाइट करती है। इचिनोसे आयानोकोजी को बताती है कि इतने दिनों से फीवर की वजह से उसने किसी को भी फेस टू फेस नहीं देखा था और वो सबको अपने रूम पे आने से मना करती थी, जिससे बाकियों को लगने लगा कि इसको डिप्रेशन है। इसके बाद वो आयानोकोजी से पूछती है तुम यहाँ पर इसलिए आए हो ना क्योंकि तुम्हें ये लग रहा है कि मैं स्कूल र्यूमर्स की वजह से नहीं आई। लेकिन इचिनोसे यहाँ पर क्लियर करते हुए बताती है कि ऐसी बात नहीं है। आयानोकोजी मनी मन सोचता है कि ये बहुत स्ट्रांग लड़की है और वो वहां से चला जाता है। नेक्स्ट सीन होता है अगले दिन स्कूल का। अब यहाँ पर पूरे स्कूल में आयानोकोजी के बारे में अफवाहें उड़ रही हैं और वो अफवाह ये है कि आयानोकोजी को कारुइजावा के ऊपर क्रश है। लेकिन इंटरेस्टिंग बात यह है कि ये अफवाह खाली आयानोकोजी के बारे में नहीं उड़ रही, अफवाहें सभी बच्चों के बारे में उड़ रही हैं। इन अफवाहों को देखकर यामाउची सभी के मजे लेने लगता है। जैसे ही क्लास के अंदर आयानोकोजी घुसता है, यामाउची उसके ही मजे लेते हुए कहता है अरे आयानोकोजी तुम्हें कारुइजावा पे क्रश है ना, इस पर आयानोकोजी सिंपली मना कर देता है। होरिकिता आयानोकोजी को सारी सिचुएशन बताती है कि ऐसा ऐसा हो रहा है। यहाँ पर एक शिनोहारा नाम की लड़की है, उसके बारे में ये अफवाह उड़ रही है कि वो जूनियर हाई में प्रोस्टिट्यूशन का काम करती थी और यामाउची इसके भी मजे ले रहा है। शिनोहारा कहती है कि ये सारी बकवास बातें हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है। यामाउची को ये सब करता हुआ देखकर ईके बहुत ज्यादा गुस्सा हो जाता है और उसको मारने के लिए आगे बढ़ता है, लेकिन सूडो उसको रोक लेता है और ऐसा इसलिए है क्योंकि ईके को शिनोहारा पसंद थी। बट यहाँ पर यामाउची अभी भी आलतू फालतू बातें करे जा रहा है। अब बडीज यहाँ पर इन सभी चीजों के पीछे किसका हाथ है ये पता लगेगा हमें आगे आने वाले एपिसोड में। तो उसके लिए तुम फटाफट से चैनल को सब्सक्राइब कर लो और अगर तुम्हें ये वाली वीडियो पसंद आई है तो उसको लाइक करना बिल्कुल मत भूलना एंड अपने दोस्तों के साथ ज्यादा से ज्यादा शेयर करो इस वीडियो को।